बरसात के मौसम में हर घर में आपको एक ना एक व्यक्ति ऐसा मिल जाएगा दोस्तों जो नाक की एलर्जी से बहुत ज़्यादा परेशान रहता है। किसी किसी को नाक की एलर्जी 12 महीने परेशान करती है, चाहे गर्मियों का मौसम हो, चाहे सर्दियों का मौसम हो या फिर बरसात का। और किसी किसी को खासकर मानसून में ही ये ज़्यादा परेशान करती है। तो अगर आपको भी ऐसी समस्या है तो आप ये नुस्खा आजमा कर अपनी नाक की एलर्जी से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हो। बहुत ही खास नुस्खा है दोस्तों। नाक की एलर्जी के बहुत सारे कारण होते हैं दोस्तों। किसी किसी को ये ठंडी हवा से हो जाती है, किसी किसी को ये धूल मिट्टी के कारण हो जाती है। कई जगह पे ऐसी जगह पे काम करते हैं हम जहाँ पे बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी या दूसरी चीज़ें उड़ती हैं जो श्वास के द्वारा हमारी अंदर चली जाती है, तो उससे भी नाक की एलर्जी हो जाती है। और किसी किसी को जो है ये नमी वाले मौसम में बहुत ज़्यादा परेशान कर लेती है नमी के कारण। तो नाक की एलर्जी जो किसी भी तरह की हो, यहाँ पे आप ये नुस्खा आजमा सकते हो। जब नाक की एलर्जी होती है तो कुछ इस तरह के लक्षण आपको दिखाई देते हैं दोस्तों। किसी किसी को छींक बहुत ज़्यादा आती है, नाक से पानी बहने लग जाता है, या फिर किसी किसी को श्वास लेने में दिक्कत होती है, नाक बंद सी हो जाती है और आपको जो है ना नाक में खुजली आने लगती है। हमेशा ही नाक जो है आपकी बहती रहेगी या फिर बंद रहेगी। सोते समय आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है श्वास लेने में। तो अगर आपको भी इस तरह की दिक्कत हो रही है तो आप ये नुस्खा आजमा सकते हो। तो चलिए देख लेते हैं नुस्खा हमें किस तरीके से बनाना है और इसमें हमें क्या-क्या चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। तो सारी चीज़ें यहाँ पे देखेंगे। बहुत सारी चीज़ों के साथ में ये नुस्खा नहीं बनता है दोस्तों, और ना ही इसके लिए आपको कुछ महंगी चीज़ों का इस्तेमाल करना होता है। बहुत ही कम चीज़ों का इस्तेमाल करके और ऐसी चीज़ें जो आपको फ्री में मिलेंगी उनके साथ में ये बनाएंगे। लेकिन महंगी महंगी दवाइयों से ज़्यादा इफेक्टिव है ये नुस्खा नाक की एलर्जी की समस्या के लिए। इसको सर्दी जुकाम वाले भी ले सकते हैं जिनको कभी कभार होता है। अभी मैं स्पेशल नाक की एलर्जी के लिए इसलिए बता रही हूँ क्योंकि बरसात का मौसम है और बहुत सारे कमेंट आते हैं, बहुत जन इससे बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, तो उनके लिए ये नुस्खा मैं शेयर कर रही हूँ। नाक की एलर्जी, सर्दी जुकाम, कफ खांसी वाले इस नुस्खे को आजमा सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमने लिया नींबू दोस्तों, और उसके बाद में हमने लिया है यहाँ पे अमरूद की पत्ती। अमरूद के जो फल होते हैं ना, उसके फ़ायदे सभी जानते हैं और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं, सभी को पसंद आते हैं, बच्चों से लेकर बड़ों तक। पोषक तत्व का खजाना होता है, लेकिन शायद ही आपने कभी सुना हो कि अमरूद से ज़्यादा फ़ायदे इसके पत्तों के अंदर होते हैं। भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है और और भी जो विटामिन होते हैं इसमें भर भर के होते हैं दोस्तों। ये आपको नाक की एलर्जी से बचाएगा। अभी जैसे बरसात का मौसम है तो आप जो चाय पीते हैं ना, चाय की बजाय आप ये नुस्खा बना कर ले लें, आपको एक से दो खुराक में ही इसका फ़ायदा नज़र आ जाएगा दोस्तों।
नाक की एलर्जी को ठीक करने के लिए चाहे आपने पहले कितनी ही महंगी दवाइयाँ खाई हो, कितने ही समय तक खाई हो, तो भी आपकी नाक की एलर्जी ठीक नहीं हुई होगी इतनी जल्दी। ये नुस्खा जो है एकदम फ़ायदा करता है दोस्तों, आप आजमा सकते हो और इसके लिए आपको एक भी पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। बनाने में भी आसान और लेने में भी आसान और किसी तरह का कोई भी साइड इफेक्ट इससे नहीं होता है, फ़ायदा ही फ़ायदा देता है। नाक की एलर्जी के साथ साथ और भी आपके शरीर में बहुत सारे फ़ायदा करता है। जैसा कि आपने सुना होगा, जैसे आप दवाइयाँ वगैरह लेते हैं ना तो उनके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। एक समस्या ठीक होती है तो कहीं ना कहीं दूसरी समस्या उससे खड़ी हो जाती है दोस्तों। इससे ऐसा कुछ भी नहीं है, ये शरीर की हर समस्या का समाधान है, ये समझिए, और नाक की एलर्जी को जड़ से ख़त्म करता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना, अमरूद की पत्तियाँ लाकर सबसे पहले ध्यान देना आपको धोने के लिए तीन से चार पानी से आपको धोना है एकदम अच्छे से मसल कर, क्योंकि इसके ऊपर बारीक बारीक कुछ दिखाई दे सकता है आपको, धूल मिट्टी के कण, बाकी मच्छर मक्खी भी दिखाई दे जाते हैं। तो आपको अच्छे से धोकर साफ करना है, उसके बाद में ही इस्तेमाल करना है, क्योंकि कई बार किसी किसी को जो है धूल मिट्टी से, गंदगी से भी एलर्जी होती है। दो पत्तियां आपको ले लेनी है एक बार में। अगर कच्ची पत्ती है ऊपर की, जो कच्ची कच्ची पत्तियां होती है वो हैं तो आप चार पत्ती तक भी ले सकते हो, छोटे साइज की होती है। बड़ी है तो दो पत्तियां ले लेना। इनका जो डंठल वाला भाग होता है वो आपको हटा देना है। ये नुस्खा हम एक बार के लिए बना रहे हैं। इन पत्तियों के अंदर आपको पानी लेना है, जो पानी पीने के लिए आप इस्तेमाल करते हैं ना, वो पानी आपको लेना है। चाय वाले कप से आपको डेढ़ कप भरकर पानी ले लेना है दोस्तों। डेढ़ कप हम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि जब ये बनकर तैयार होगा ना तो अपनी क्वांटिटी से ऑफ रह जाएगा ये, जब तक आप इसे पकाकर तैयार करेंगे। सिर्फ यहाँ पे हम नाक की एलर्जी जिनको हमेशा रहती है ना, बारह महीने परेशान करती है, उनके लिए बता रहे हैं। जिनको कभी-कभी सर्दी जुकाम खांसी होता है या बहुत ज़्यादा भयंकर हो गया है, तो आप जो है ना एक दो बार इसको बनाएंगे ना शुरुआत में, तो इसमें आप थोड़ी सी अदरक, एक दो लौंग, एक दो काली मिर्च, ये चीज़ें भी डाल सकते हो। लेकिन जो नाक की एलर्जी से बारह महीने परेशान रहते हैं उनको ज़्यादा कुछ भी नहीं डालना है। नॉर्मल तरीके से सिर्फ अमरूद की जो पत्ती होती है ना, आपको ये लेनी है, दो से तीन, छोटी है तो चार, बस उनको साफ करके धो के इस तरह बारीक टुकड़ों में थोड़ा तोड़ लेना और फिर आप डेढ़ कप पानी में डाल लेना और इसको जब तक उबालना जब तक कि अपनी क्वांटिटी से आधा रह जाए, बस इतना उबाल कर लेना है। अगर आप इसके अंदर मीठा ऐड करना चाहते हैं तो अभी जैसे गर्मियां हैं, बरसात है, तो इसमें थोड़ा सा आप मिश्री डाल सकते हो दोस्तों। जो खड़ी मिश्री आती है ना वो लेकर आ जाएं आप, छोटी सी डली उसकी डाल लें, जिससे कि इसका स्वाद भी थोड़ा अच्छा हो जाए। अकेली पत्तियां उबलती हैं पानी के अंदर तो हल्का सा कसेला स्वाद रहता है। ऐसा भी नहीं रहता कि आप उसे पी नहीं सकते, नहीं, आप फीका भी पी सकते हैं, लेकिन अगर आप इसका स्वाद बढ़ाना चाहते हैं रोज़ रोज़।
आप इसे बना कर ले रहे हैं तो थोड़ा सा उसमें मीठा ऐड कर लें और लास्ट में आप इसको छान कर लेंगे ना, उस समय आपको इसके अंदर नींबू का रस डाल लेना है। आप आधा नींबू का रस इसके अंदर डाल लें तो इसका स्वाद भी बहुत ज़्यादा बढ़िया हो जाता है और आपको फ़ायदा भी करता है। अब आप ये ना सोचना कि अगर हम नींबू डालेंगे तो हमें सर्दी जुकाम और ज़्यादा हो जाएंगे, बिल्कुल भी नहीं, फ़ायदा करता है ये। ये आप रेगुलर लेना शुरू कर देंगे ना इस नुस्खे के अंदर तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। हो सकता है पहले आपने कभी इसको देखा हो कि आपको ऐसा होता है, अकेला नींबू का रस लेते हैं तो हो जाता है। अगर आप गरम-गरम इसमें जो पत्तियों की चाय बना कर लेंगे ना, इसके अंदर डाल कर लेंगे तो आपको फ़ायदा होगा, इससे नुकसान नहीं होगा, क्योंकि जो नींबू होता है ये भी आपकी इम्यूनिटी के लिए अच्छा होता है। आप रेगुलर लेना शुरू करेंगे ना तब आपको समझ आ जाएगा दोस्तों। फिर भी यहाँ पे मैं आपको बता दूं, अगर किसी को नींबू लेने से स्किन वगैरह की एलर्जी है या दूसरी कोई दिक्कत होती है तो आप इसको बिना नींबू के रस के भी ले सकते हो, क्योंकि पत्तियों के अंदर भी विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। हम इसको सिर्फ इसमें इसलिए ऐड कर रहे हैं जिससे इसका थोड़ा सा स्वाद जो है अच्छा हो जाए। इसे आप सुबह की चाय की जगह पे और शाम को आप सोने से पहले एक बार बना कर ले लेंगे तो आप रात को भी आराम से सो पाएंगे, ना छींक आएगी, ना खांसी आएगी, ना आपको जुकाम की समस्या होगी, बंद नाक भी खुल जाती है। और जब इसको गरम-गरम बनाकर छान कर लेते हैं ना, इसमें से भाप उठती है दोस्तों, तो उसे आप स्मेल भी कर सकते हो, जिससे कि आपकी नाक जो बंद हो गई है, चोक हो गई है, वो भी खुल जाए, श्वास नली भी क्लियर हो जाती है। बहुत बढ़िया है, बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। इसको आप बारिश के मौसम में रोजाना चाय की जगह पे एक बार दो बार बनाकर दिन में ले सकते हो, आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदा करेगा। और नाक की एलर्जी को ख़त्म करने के लिए इसे आप रेगुलर कुछ दिन लगातार लें, जिससे आपको फ़ायदा महसूस हो जाए, तब आप इसे बंद कर सकते हो। ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।